असलाम अलेकुम डेली मार्केट रिव्यू के साथ में हूं युसुफ साही आज फिर मार्केट जो है वो नेगेटिव पॉइंट के साथ बंद हुई और ओवरॉल के इस हंडेड इंडेक्स ने 579 पॉइंट का जो हमने डिक्लाइन देखा और इंडेक्स जो है 389,871 के लेवल बें बंद हुआ है जब मार्केट उपन ही तो इंडेक्स पॉजिटिव था और मार्केट में लेकिन एक्टिविटी स्लो डाउन थी लेकिन जैसे से दिन गुजरता यह खास और पर जो सेकंड हाफ था उसके बाद हमने देखा खास और आखर के एक तिर दो घं जो है वो उसमें जो है वैल्यू जो है वो डिक्नाइन हुई है और उसके साथ साथ फिर जिस तरह जो है वो पिशावर में एक नमाका हुआ और उसके बाद जो है ओवराल सेंटिमेंट जैसे नेगिटिव हो गए लेकिन एक चीज़ जो पीछे डूरिंग वीकेंड में और उसका इंपेक्ट भी जो आने वाले दिनों में पैट्रोल पैसिस के उपर भी और इसके साथ साथ डिफरेंट जो दूसरी चीज़ें इंफलेक्शन की फॉर्म के अंदर नदर आएगा और उसका इंपक्ट जाशे बात फिर पॉलिसी रेट जो है वो फर्दर रॉम यहा कि अप्रूफ होती है पॉलिसी आती है नहीं आती गवर्मेंट अप्रूफ करेंगी इसके बाद टाइम लगेगा लेकिन जिस तरह कि इकनोमिक सिच्वेशन है वह थोड़ी जो है वह एक बड़ी कंसर्णिंग है खास वर्पर हम डिमांड बगर जिस तरह आप फुल्फिल क के अंदर थे लेकिन हमने देखा कि जब बंद हुए तो नेगेटिव जोन के अंदर जो है वह बंद हुए है और और ऑवराल सुच्वेशन जो है कल भी इसी तरह की रह सकती है और मार्केट में कॉलिटी नज़र आती है यह वह वीक भी नज़र आते जिस तरह की तरह की।